किशुर कुमार सापने जब इस गाना का स्टार्ट लिया है पहले अलाप से लिया है हमीं से किशुर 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 नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब उम्मिद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और करोना के वक्त भी इस बारिश के मौसम का मज़ा ले रहे होंगे तो स्वागत है फिर से आपका इस चैनल डोनेट मुजिक में जहां मिलता है आपको ग्यान ही ग्यान तो आज फिर में लेके आया हूँ बारिश पे ही आधारित एक प्यारा सा रोमेंटिक गाना रिम जिम गीरे सावन सुलक सुलक जायमन आज इसको मैं दो वर्जन में बताऊंगा तो कि इस गाने को लता जी ने भी गाया है और किशोर कुमार ने गाया है और दोनों थोड़ा थोड़ा अपने हिसाब से अलग अलग स्वर लगाए है तो वो भी मैं आपको बताऊंगा तो चलते हैं, शुरू करते हैं इस गाने का टिटोरियल ये गाना फिल्म मंदिल से लिए आगया है अमिता बच्चन जी, मौसमी चेटर जी थी संगीत आडी वर्मन का है और गीत कार योगेश जी है तो शुरू करते हैं पहले लता जी का आणा मैं आपको बताऊंगा मुखडा, फिर किशोर साब का मुखडा फिर लता जी का आंत्रा, फिर किशोर साब का आंत्रा सारे को बलगा मापा धार कुमलनी सा, सानी धापा मागरे सा बीच बीच में इसमें सुद धा भी लगते हैं खीद ऐसा अगा हम तक्राक्राइब यह द्धा का यूज करते कर रहे हैं Nah तो यह तो यह शुद नी भी लग Speakery शुद नीभी लगत रहा है okay तो नी कहीं के लगा रहे है भ भी सुद धा कहीं के यूज कर रहे हैं Lepin main Peter है कर भी सुद और सुद वह क्योंत है तो यह बीट जो है 4-4 का बीट है बट आणी वर्मन साहँ है रिजम का पेटर्न जो उनका होता है एकदम अलग ही होता है चक्ण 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 इस तरह से बज़रा है रिजम फोर फोर का बीट है, कहरवा बोल सकते हैं इसको अब धागे न तीनक धीन धागे न बट कहरवा का पैटर्न अलगे इसमें, तो मैं स्लोली सोली अब को बताता हूँ, पहला नोट बहुत इंपोर्टन है, इसका जो इंट्री पॉइंट है न, मैंने बहुत सिंगर को देखा है गलत गाते हुए, कुछ भी गालते हैं, रिम जिम गिरे सा, कुछ भी, लेकिन एक्चोली क्या है, रिम जिम गिरे सा, ये पकड़ना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, सागा मापा धासा, सागा मापा धासा, ये है, रिम जिम गिरे का, किशोर जीने वी ऐसे गाया है, और लेकिन लोग जो शोज में गाते हैं या कुछ में सिंकर्स जो थे वह इस वात को ध्यान देते हैं वह गा देते हैं किसी-किसी से नहीं होता है तो अगर आप सेकलेंगे इस वीडियो देक्खें आपको कभी गलती नहीं होगे इस में रिम जी मरले जब फास्ट बोलते हैं जरुता है है लेकिन होना केते हैं सागा मापा रिम जिम गिर सावा, सागा मापधा सापापा रिम जिम गिर सावा, सुलक सुलक जाए मन धीके आज ये, धीके आज इसमों संदे लगी कहसी है अगन तो यहाँ पर इस मुखड़े में दो तीन बाके हैं आपको याद कर लो खली आप कभी मुश्किल नहीं हुई गाने में आपको पहरा तो पता दिया मैंने सागा मापधा सापा पा पा इसके बाद यहाँ पर शुद गर लगा दिया प्रवाद धिगे आज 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 पद निधा धिगे आज इस मोसं में नी-नी नी नी-ада नी के साथ ढुल तो यहाँ धा कहीं पुट है नी-da-णी-da हलका लेकिन पुरनी है इस मोसं में नीरी दली दली पा लगी कैसी ये अगर मुँँँँ बस ये पॉइंट पकड़ी है लगी पनी पनी सरकार सा निसा परसा पा रिम जिम गिर सा अब ही आते हैं किश्वर कुमर साफ ने कैसे गाया इसको सुनिए किश्वर कुमर साफ ने जब इस गाना का स्टार्ट लिया है पहले अलाप से लिया है हमिंग से यह अलाप कैसे ता देगे कुमर लिया हम ने जबस्वर का rate यह क 봅 difा रिमें मुक जिया है यह अलापिया यह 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 अलाप कैसे अलाप की टाफर करेंग है किश्वर कुमर नह जेतन से जगते हैं आपको कि दा पा मा को मत जा रहा है दा मा पा आप गाना सुन दीजिया वही रिम जिन गिरे सावन का नोटेशन वही है साघ मा पद साघ पा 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 जाब міदा नीड़न नेपा पनी सरगर इस अपाल डाव सहकड यह है स्ट अपन नोटेशन है सिर्फ है अलग पर लोग मैं सुलग सुलग जाएं मन वो तो रहा दो तरह से लिए आनोंने और अलग मुख्ड़ा मेसे ही अलग है किशोर कुमार साब कर रिम जिम गिवे सावन सुलग सुलग जाए मन भीगे आज भीगे आज इसमों सम्ने लगी कैजिये अगन रिम जिम गिवे सावन सुलग सुलग जाए मन भीगे आज इसमों सम्ने लगी कैजिये अगन रिम जिम गिवे सावन यह हो गया ओके अब चलते हैं अंत्रा पे पहले लटा जी का आंत्रा सुना होगा फिर किशोर जी का आंत्रा ओके चलिए लटा जी का जो अंत्रा है वो सान से उड़ता है सा से तालसों तक के सा से उड़ता है साली सारे सापा पहले भी यूं तो बरसेते बादल पहले भी यूं तो दीगा था आचल कि अंजा शाल इस रजाता है..? किशोर मरसा में ऐसा नहीं है किशोर मरसा का अंत्रा अलग ज्यास ऑर ये छोड़ने का भी तरिका अलग है इसमें एक और एडिशनल है लग्फा जी में यह पीच में ह Рणो्ने करको आपर लिहきます ला लासला लाडाला दशा रे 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 र गार, साठाः अब यही लालाला जो है उन्होंने 2 हिंत्रा मी लिया है लेक्टे सोड़ा सा अलग कर दिया है यह आडी वनोन सहापा कमाल है, हुणका तर्फेवरेट नोट लो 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 यह लुख ए किया है? दिखें? बस यह अंतरा यह हुन्हें थुरा चेंजिंग किया है. लता जी वाले में. फिर उसके बाद जोंकी लइन आती है. हब के परस क्यों सजल सुलग सुलग जाए मली से में पिर यह सुलग सुलग ऐसा कभी-कभी उनने लिया है. सुलक सुलक जाए मन बस बाकी सेव है अब आप मैं आपको अंत्रा किशुर साब ने कैसा गा है वो बताते हैं मैं अब दिखाता हूं इनका अंत्रा का स्टार्णिंग पॉइंट क्या है कौन तर रोट जब जब इनके थ्रोइंग बहुत अची थी कि शुरा कमार साप के ना थ्रोइंग वायज करते थे तन सट्वक जगह पे और बैलेंस रोता है ना चिलाते थे ना धीले गाते थे इनकी जो थ्रोइंग थी ना लाजवाब थी तो ऐसी किया थ्रोग ऐसा किया देखो रे पे सीधा रे उपर का रे जब गुंगरों सी बजती है बूदे अर्मा मारे बलके नमूदे सापही छोड़ा है नोने फिर वीज़े फिरा आता है फिर उन्हों रिपिट किया है नोने जब गुंगरों सी गुंगरों सी ये लाई बजती है बूदे अर्मा मारे बलके नमूदे मूदे सापह लता जी ने कैसा का यहां पर उनका लाईन था ना मूदे ऐसा ने लिया मूदे अर्मा अर्मा हमारे बलके नमूदे दोनों सींगर का तरीका अलग अलग हो गया है मूदे तो इनका नोटेशन बताओ को अच्छे नोटेशन बताई देताओ को जब घुरू ओ सी रे सा पपडब मापदादा बजती है बूदे सा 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 नी सा जारे रे हर्मा हमारे रे मारे सा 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 अपडबाब बलके नमूदे क्या है दा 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 सा अपड़ आप अब आगे कैसे देखे सपड़े अब यहां पर रे से बचनाब साघ मां पड़ यह नहीं होता करकर किसी किसी से कोई जो भी पर गॉरै रे नहीं होता लेकिन कैसे यह नहीं कैसे तो दोनों में अंतर बहुत छोटव webs है लेकिन ध्याद देर्चिया आपको सारे सागा आधा नोट का फ़र गए खाली बस सागा मा पद सपा कैसे देखे सपने ने सूलग सूलग दावामा नीपामा सूलग सूलग जाए मन मा मगमरे सूलग करें तपा की खटका लेकर आते हैं अ उर्चे아서 जाए मन छोटी छोटी चीज ऐसी हैं जो आप लगाऊटे लोगे तो आप उसके बिलकुल करीब पहुँचाओगे उस गाने के ऊरिजिनल गाने के करीब यहाद गाऊगे जाए मन भीगे आज इसमों संदे रेमा पदरी दादी नी नी दादी पद लगी कैसी ए अगर्ण। पनी सरगर सागी सापाद सापा रिम जीम गिर्षा पाकी सकेंड नंतरा भी इसका सेम है इसलिए वो सेखने की जरूरत नहीं है आपको दवकर सीख जाओगे तो दोस्तों कैसा रहा यह गाना इजी था कि आपको सीखने को मिला प्लीज आप कॉमेंट बाक्स में मुझे जरूर बताइएगा बढ़ कुछ कुछ चीज़े ऐसी थे जो मुश्किल होती है सिंगर को गाने में कई सिंगर को मैंने देखा है फस्ते हुए इसलिए मैंने सुचा कि इस नोट पे मैं जड़ा हालाइट करूँ ठीक है जड़ा समय आपका नहीं लोगा धंगलेवाद थेंक्यू मिलते हैं अगले वीडियो में